नमस्कार स्टूडेंट, तो आखिरकार एनटीए ने अपने मन की करी ली। स्टूडेंट्स के विरोध के बावजूद एनटीए जो है वो आप लोगों का एग्जाम 18 जून को ही कंडक्ट करवा रहा है। हालांकि स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि एग्जाम को पोस्टपोन करो, जब तक एनटीए पर लगे आरोपों की पुष्टि नहीं हो जाती, सब चीज़ क्लियर नहीं हो जाती, तब तक एग्जाम एनटीए से कंडक्ट करवाना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि एग्जाम लीक हो गया नीट वाला, रिजल्ट के अंदर भी धांधलेबाजी है। पर इन सारी चीज़ों के बावजूद एनटीए जो है वो एग्जाम 18 जून को ही कंडक्ट करा रही है और देने भी जाना पड़ेगा ही, इसके अलावा कोई और चारा नहीं है। तो आप सभी लिए कुछ इंस्ट्रक्शन मैं लेकर आया हूं, उस इंस्ट्रक्शन को आपके लिए जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप हो सकता है कि इंस्ट्रक्शन को ना फॉलो करें या कोई गलती आपसे हो जाए तो डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। तो हर चीज को ध्यान से सुनेगा। सबसे पहले तो एक छोटा सा डाउट जो स्टूडेंट का आ रहा है कि सर एग्जाम में क्या क्या लेकर जाना है, तो पांच चीजें आप एग्जाम में लेकर जाएंगे। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट एडमिट कार्ड, दूसरे नंबर पे दो पासपोर्ट साइज फोटो आप लेकर जाएंगे, तीसरे नंबर पे कोई भी एक आईडी प्रूफ आपको लेकर जाना है, आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पैन नंबर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है जिसपे आपकी फोटो लगी हो। बेसिकली ऐसे ये डॉक्यूमेंट ऐसे होना चाहिए और ओरिजिनल लेकर जाना है साथ में। चौथे नंबर पर आप अपने साथ में एक पेन भी लेकर जाइएगा और पांचवें नंबर पर गर्मियों का सीजन है तो एक वाटर बॉटल भी लेकर जाइएगा। और एक और छोटा सा डाउट जो स्टूडेंट का आ रहा है कि सर हम एग्जाम के अंदर जो है वो घड़ी लेकर जा सकते हैं। देखिए पिछली बार जब ऑफलाइन एग्जाम हुआ था तो एडमिट कार्ड के अंदर खास तौर पे मेंशन होता था कि घड़ी अलाउड नहीं है क्योंकि एग्जाम हॉल के अंदर ही हम घड़ी लगाएंगे। इस बार एडमिट कार्ड के अंदर ऐसा कुछ भी इंस्ट्रक्शन नहीं है, तो मैंने आपको गाइडेंस दे दी है कि भैया स्मार्ट वॉच वगैरह अगर आपके पास में है तो ये तो अलाउड नहीं की जाएगी। अगर 100, 150, 250 वाली घड़ी आपके पास में हो तो वो पहन के चले जाइएगा, ताकि एग्जाम हॉल के अंदर घड़ी हो और इन्विजिलेटर आपको अलाउ ना करे आपके हाथ घड़ी को, तो आप बाहर रख दें, दिमाग में बोझ ना रहे कि यार हमारी तो महंगी वाली घड़ी थी। मतलब आजकल तो महंगी महंगी घड़ियां आती है, तो आप अगर महंगी वाली घड़ी पहन के तो दिमाग में बोझ रहेगा यार कोई उठा के ना ले जाए। तो कोई सस्ती सी घड़ी आपके पास में तो वो आप साथ में लेकर जाइएगा। समझ में आ गई सभी को बात क्या? अब यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन मैं आपके लिए ले रहा हूँ। देखिए पिछली बार जो ऑफलाइन एग्जाम हुआ था वो इंस्ट्रक्शन सेम टू सेम यहाँ पर दिखा रहा हूँ आपको। मुझे ऐसा लगता है कि ये इंस्ट्रक्शन सेम ही रहने वाले हैं, इसलिए आपके साथ में डिस्कशन कर रहा हूँ। यहां पर देखिए एक पॉइंट है, आठवें नंबर पॉइंट के अंदर खास तौर पर बता रखा है कि आप अपने नाम को, Roll number, फोन नंबर वगैरह OMR sheet के ऊपर लिखते हो और आपकी पहचान उजागर होती है तो हम आपको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। अगर आपने अपने OMR sheet के ऊपर कुछ भी अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया तो हम आपको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट, OMR sheet पे अगर आपने स्क्रैचिंग किया, आपने कोई गोला भर दिया, आपको लगता है यार ये गोला तो नहीं सही हो, तो दूसरा भरना चाहता हूं, तो आपने ब्लेड से उसको स्क्रैच कर दिया, अलाउड नहीं है, डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। व्हाइटनर का इस्तेमाल कर लिया, व्हाइट फ्लूइड लिख रखा है यहां पर, नहीं कर सकते, डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। ये खास तौर पे बताया गया है। इसीलिए पिछली कई वीडियोस के अंदर से लगातार मैं आप सभी को गाइड कर रहा हूं कि OMR sheet का फॉर्मेट मैंने अपनी ऐप पर प्रोवाइड करवा दिया है, डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर लो। जिन्होंने पहले कभी OMR sheet नहीं भरी उनको तो मस्ट है प्रैक्टिस करना, और जिन्होंने बहुत समय पहले OMR sheet भरी थी तो उनके लिए भी प्रैक्टिस करना बहुत मस्ट है।
और इससे पहले मैं आपके लिए एक इंस्ट्रक्शन की वीडियो लेकर आया था, अगर आपने उसे नहीं देखा तो वो भी जरूर देख लेना। चैनल पे जाएंगे, वीडियोज के सेक्शन में जाओगे ना आप, वहां पर थोड़ा सा नीचे जाना, थोड़े समय पहले मैंने आपको प्रोवाइड करवाई थी इस तरीके से ऑफलाइन एग्जाम की गाइडलाइन करके। इस वीडियो के अंदर भी सारी इंपॉर्टेंट गाइडलाइन मैंने आपके साथ में डिस्कस की हुई है। अगर आप उसे नहीं देखा है तो आपकी सुविधा के लिए पिन के कमेंट बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, चाहो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे देता हूं, वहां से भी आप इसको देख सकते हैं। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है। तो आपको ब्लेड वगैरह स्क्रैचिंग करने के लिए व्हाइट फ्लूइड वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना है। अब यहां पर देखिए नेगेटिव मार्किंग तो आपके क्वेश्चन पेपर में होती नहीं है, तो आपको पता है, तो डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन पेपर आपको भरने हैं, क्वेश्चन आपको करने हैं। और एक और डाउट आता है कि सर हमारे को डेढ़ सौ क्वेश्चन पेपर का सिर्फ एक सिंगल क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा या पचास का और सौ का अलग अलग क्वेश्चन पेपर मिलेंगे? तो देखिए ज्यादातर चांसेस तो यही है कि आपको पचास का और सौ का पेपर वन और पेपर टू अलग अलग मतलब पेपर के रूप में मिलेंगे, लेकिन मिल जाएंगे इकट्ठे ही पेपर के शुरुआत में ही, क्योंकि आपके इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर लिखा हुआ है भी आपका क्वेश्चन पेपर एक सौ अस्सी मिनट का होगा, बीच में कोई भी ब्रेक नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको दोनों क्वेश्चन पेपर इकट्ठे दे दिए जाएंगे, चाहो तो पहले पेपर टू को कर लो, चाहो तो पेपर वन को कर लो। OMR sheet फिर अलग अलग यहां पर हो जाएगी, पचास क्वेश्चन की अलग से OMR sheet जो पेपर वन के अंदर ही होगी, और सौ क्वेश्चन की अलग से OMR sheet होगी जो पेपर टू वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर ही होगी। पन्नी आपको वहां पर फाड़नी होती है, उसकी सील होती है, उसको ब्रेक करना होता है और फिर आप OMR sheet को निकालते हो। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात, स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर OMR sheet में हमारे को हमारा Roll number भरना होता है, सेंटर कोड वगैरह भरना होता है, बुकलेट नंबर भरना होता है, सेंटर का नेम वगैरह भरना होता है, तो उसमें टाइम जाएगा हमारा, तो क्या हमारे एक सौ अस्सी मिनट के अंदर से ही जाता है या नहीं? आपको शुरुआत में पांच मिनट अलग से दिए जाते हैं ताकि आप वो सारी की सारी चीजें भर लें। वो भरने के लिए आराम से पांच मिनट आपको मिलेंगे। और इनविजिलेटर की बात को वहां पर ध्यान से सुन लेना, क्योंकि अगर आपने फिर जल्दबाजी कर ली और बिना समझे किसी भी पॉइंट के ऊपर ऐसे ही कुछ भी कर दिया, फिर बाद में चक्कर पड़ेगा कि यार आपने तो गलत भर दिया। मशीनों से OMR sheet की चेकिंग होती है, फिर दिक्कत आ जाएगी। इसलिए जरूरी है कि आप इनविजिलेटर की बात को ध्यान से सुने, वहां पर बताया जाएगा, पूरे अच्छे तरीके से आपको समझाया जाएगा क्या करना है क्या नहीं करना है। और यहां पर देखिए पेन वगैरह के लिए जब सीबीएसई एग्जाम लेती थी, इससे पहले जब ऑफलाइन एग्जाम होता था तो सीबीएसई लेती थी, इसलिए सीबीएसई का नाम यहां पर लिखा हुआ है। वो तो जो पेन है वो आपको वहां पर प्रोवाइड करवाती थी और बोलती थी कि आपको पेन भी नहीं लेकर जाना। इस बार एनटीए ने एडमिट कार्ड के अंदर ये भी मेंशन नहीं किया हुआ, तो इसलिए मैंने आपको शुरुआत में बता दिया कि पेन आप अपना साथ में लेकर जाना। अगर वहां पर दे देंगे तो अपने पेन को छोड़ देना, और क्या है, और वहां पर नहीं मिला तो आपका पेन तो आपके पास में है ही। तो दोनों सेफ साइड अपनों को लेकर चलनी है, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। कैलकुलेटर वगैरह, लॉक, लॉक टेबल वगैरह आपको अलाउड यहाँ पर नहीं की जाती है। इसके अलावा मुझे लगता है कि ये सारे इंस्ट्रक्शन आपके लिए हैं। इसके अलावा अगर कोई भी इंस्ट्रक्शन आपको समझ में नहीं आया या आपके मन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और यहां तक आ गए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो।
और चैनल बनाए हैं तो सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि आने वाले टाइम में और भी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपको लेकर, आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। रात को नौ बजे जो लाइव सेशन आपके लिए चल रहे हैं, आज का लाइव सेशन बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार, जानदार, कमालदार, शानदार होने वाला है। तो आज के रात के नौ बजे के लाइव सेशन के अंदर जरूर आइएगा। और अगर आप पहली बार ये चीज़ सुन रहे हैं कि लाइव सेशन, तो इससे पहले मैंने 20 लेक्चर आपके लिए लगा दिए हैं इंपॉर्टेंट, जो कि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन को डिस्कशन करने के टाइप से हैं, उसे आप जरूर देख लीजिएगा। चैनल पे जाएंगे, प्लेलिस्ट के अंदर वो सारे लाइव लेक्चर आपको मिल जाएंगे, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप चैनल पे जाते हैं तो ये लाइव का सेक्शन आता है, रियल लाइव के सेक्शन में जाना, यहाँ पर देखो इससे पहले ये सारे लेक्चर मैंने आपके लिए लगाए हैं, इन लेक्चर्स को आप देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा तो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए थी। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ में शेयर भी करना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुंचाना है, ताकि हर स्टूडेंट तक यह इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन पहुंच सके और वो भी किसी प्रकार की गलती अपने एग्जाम के अंदर ना करे। रात को नौ बजे मुलाकात करूंगा आप सभी के साथ में, मजे के साथ पढ़िए, आगे की ओर बढ़िए। जय हिंद, जय भारत।